नमस्कार दोस्तों वेलकम टो नॉलेज अबीसी मैं हूँ निखेल और आज के करेंट अफेर्स में आप सदीका स्वागत है तो और आज है 16 सितंबर 2022 तो चली सुरू करते हैं आज का वीडियो सबसे पहले कोश्चन की बात करेंगे तो सबसे पहला कोश्चन है रिसेंटली नी में निति आयोग के द्वारा सुनिक अभियान की पहली वर्सगाट मनाई गई है और इसकी मेजमानी की गई है तो आपको बताना है कि सुनि अभियान क्या है वाट इस सुनिक एंपेंट आपके पहले अप्शन है तो प्रमोट रियूज ऑफ प्लस्टिक बैग दूसरा अप सुनिक एंपेंट का ही एम यही था कि एलेक्ट्रिक वैक्यल का उपियोग लोग जादे से जादे करें इसके कारण जो एयर पोलूशन है वह भी काफी कम हो जाता है और इस पे धीरे धीरे पुड़े लोग को सिफ करना भी इसका एक मात मकसद है और इसका एक सार पूरा होन के बाद नीति आयो के द्वारा इससा फर्स्ट अनिवर्सरी होस्ट किया गया है और इसमें पूरे जो सुने कैम्पेन है इसमें एक सो तीस इंदस्ट्रियर पार्टनर सामिल हुए है जिसमें राइड हैडिंग हो गया डिलेवरी हो गया एलेक्रिक वैकिल कमपनी जो है यह सब मिलके इसमें गुरूप बनाके सुने कैम्पेन को आगे बढ़ा रही है तासा नीतिवार्ट तो है इसमें नेक्स्ट पोस्टन है सेवन्थ एडिशन ओप फीवा अंडर सेवन्टीन वोमेंस वर्ल्ड कप 2022 उल्ड भी हेल्ड इन तो अंडर सेवन्टीन महिला अभिश्य अल्र कर फुडबाल का साथेद्वा सांस्कर कहां पर होगा आपका अपसेने साही अंजन ईसका सही अंसर का पैसा सभीस सिटीज में होगा इसका होस्टिंग किया जाग है या इसके मैचस घंच तीनल सी यह जो अंडर 17 वर्ड कप है यह हर दो साल में एक बार होता है जो इवन यह पड़ता उसमें इसका इवेंट होता है चलता है नेक्स्ट कोशन की तरफ एक्सरसाइज काकाडू 2022 के एक ट्वेंटी ट्वेंटी जिसको सॉटन पर जाता है इसे मल्टी नेशनल एक्सरसाइज पो काकाडू एक्सरसाइज 2022 होस्ट किया जा रहा है यह मल्टी नेशन एक्सरसाइज है जिसको किस हर चाहए और यह ठरजीलेद बार्च अटार्थ चाहली और त्रफ को पिला जा रहा है और अस्त्र अलग से वहां से वीडियो के बारे निज़िशे डाल दूगा डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं और आई बटन पे भी इसका आ रहा होगा इत विल भी हेल्ड इन ये पूरा एक्साइज दो हफ्तों के चलेगा जो कि 12 से 24 सितंबर के बीच में होगा और ये दो हफ्तों लंबे चलने वाला एक्सेसाइज हर दो साल में एक बार होता है और इसमें 3000 परसनल भाग लेंगे चाहिए इसमें 15 वार्शिप भी होगे और इसमें 30 एयरक्राफ्ट भी सामिक होगे इसमें सब्सक्राइब रहें की हमतीट्रम्ट्ररेंज से संब्सक्राइब हो अगर वीसुएट कर ओदो इसके तसे कि अगर बात करें तो इसका थीम हगेंगे लीडर से लीडर्शीप और से चलते हैं next question के तरब तो name the company partnership with the ISRO has launched the high speed satellite broadband service in India तो उसी कौन सी company है जो ISRO के साथ partnership करके high speed satellite broadband service जो इंडिया में provide करेगी आपके options है UGES, Communication India, Vodafone, Idea Limited, Reliance, Jio, Infocom भारत संचार या फिर भारत संचार नीगम Limited तो चलते हैं सही option के तरब तो उसका सही answer है UGES, Communication India जो Limited है इसने और इसनों ने एक joint venture किया है और ये दोनों मिलके इतों के satellite के द्वारा high speed broadband service प्रोवाइड करेंगी direct satellite से और ये जो satellite का connection होगा इंडिया की remote areas में provide होगा जहां पर directly communication tower को लगाना काफी मुश्किल हो जाता है और ये direct satellites आगे और इसकी speed भी कम से कम एक GVPS की रखी जाएगी और यहां जहां तक इस company की बात करें है जो जो बड़ी कमपनी है भारती एक्टर इस दोनों का joint venture है और ये जो जो के साथ partnership करके high speed internet प्रोवाइड करेंगे और ये जो इस दो का satellite कौन सा यूज़ करने वाली है तो जीचेट 11 और जीचेट 29 सेटलाइट को यूज़ करके ये internet प्रोवाइड करेंगे तो नेक्स्ट प्रोवाइड करेंगे तो नेम दे सिटी विच क्रियेट हिस्टी बाइंप्ली डिजिटल एंड्रेसिंग सिस्टम तो कौन सा सहर है इंडिया का जो फुली डिजिटल एंड एक स्मार्ट सिटी τοीन है और फुली डिजिटल एंड्रेसिंग सिस्टम पर काम किया और इससे मिलिमेंट भी किया है पत्ता नविगेशन फिल्म जो की इसको बना रहे है पूरे सिस्टम को ये इस रों के साथ दिपरके ये पूरा सिस्टम 거야 पैएं और इसमें सारे लोगों क से आप उस घर का पूरा address निकाल सकते हैं और इसमें voice recorder का भी सुवीदा रहेगा और इसमें आप voice record करके बता सकते हैं आपको सिर्फ code मिल जाएगा तो आपको अपने पर जो relative आ रहे हैं उनको बार बर phone करके पूरा डिटेल आड्रेस नहीं पढ़ेगा सिर्फ और कोड से आप उसमें जो वाइस रहेंगे उसके द्वारा आप पूरा रिकॉर्डट जो रहेगा उसके द्वारा पूरा पता जाने जाएंगे इसलिए बार बार आपको फोन करकर कर के वेस्ट को बार बार अपना एड्रेस पताने की जरुद नहीं होगे यह सारा सिस्टम डिजिटलाइज हुजाएगा जलते हैं नेक्स्ट कोशन की तरफ तो नेम दा सोचल मीडिया प्लाटफर्म विश पार्टनर विट इंडियान पोस्ट पेमेंट बैंक तो बूस्ट अफाने से इंक्लूजन एंड लिट्रेसी इन डा कंट्री तो ऐसा कौन स इसका सही आंसर के तुरफ तो इसका सही आंसर है कू के द्वारा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है यह कोलाबरेट किया और इसके साथ कोलाबरेट्शन करने के साथ यह फानेंसर इंक्लूजन काफी बढ़ेगा टीया टू टीया त्री और जो रिमोट एरिया थे उन सब जगों में कूएप की खासियत ही होती है कि मंटी लिंग्वल है एक से साथ कई भासों में लगवर दस भासों में काम करता है जिसके कारण लोकल लेंग्वज में इसमें कम्मुनिकेट करना काफी इजी हो जाएगा लोग को काफी कमफर्टेवल पील होगा और जहां तक अच्छा लगा तो लाइक से और सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो